दोस्तों यार हमने काफ़ी वीडियोस में अपकमिंग ईवीज के बारे में बात की है, लेकिन यार रुको रुको रुको, हाईली रिकमेंडेड नई लिस्ट और सभी Electric scooter ट्रस्टेड कंपनी की, तो आज का वीडियो आपके लिए है, क्योंकि सबसे हटके वीडियो आज का टॉप 5 अपकमिंग ईवीज 2025 का वीडियो रहने वाला है, जो कि आपको आगे जाकर काफी हेल्प करने वाला है। कम से कम गाइज 10 साल तक आपको नो टेंशन रहना है, ऐसे कुछ ईवीज के बारे में बात करेंगे। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, शुरू करते आज का वीडियो। मेन टॉपिक आता है कि यार 5 Electric scooter में कौन कौन से पॉइंट को हम कवर करेंगे। उसके लिए आपको स्क्रीन पर एक पॉपअप आ रहा होगा, ये कुछ पॉइंट हम जो है इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो नंबर 5 पर जो Electric scooter है अपकमिंग में ट्रस्टेड कंपनी की ही है, हीरो मोटोकॉर्प की तरफ से विडा जेड। सबसे पहले अंडर 1 लाख रुपीस में ये अफोर्डेबल प्राइस में Electric scooter आने वाली है। ट्रस्टेड कंपनी की हीरो मोटोकॉर्प की ये Electric scooter रहने वाली है। ऑलरेडी कंपनी ने इसका लुक वगैरह रिवील कर दिया है इंडिया के बाहर, यूरोप में एंड यूके में, लेकिन 2025 में इंडियन मार्केट में ये लुक भी काफी चलने वाला है, जो कि 2025 के मिड तक आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा। रिमूवेबल बैटरी मिलने वाली है, सिंगल बैटरी आपको 90 किलोमीटर की रेंज मिलेगी, डुअल बैटरी में 180 किलोमीटर तक आपको रेंज देखने को मिलने वाली है। 2.2 किलोवाट हर से लेकर 4.4 किलोवाट हर तक इसकी बैटरी कैपेसिटी रहने वाली है। पीएमएसएम की मोटर इसमें देखने को मिलेगी, जिसमें 80 से लेकर 85 के एमपीएच का टॉप स्पीड देखने को मिलेगा। अगर हम फीचर्स की बात करें तो फीचर्स भी इसमें आपको प्राइसिंग वाइज देखने को मिलेंगे। स्टार्टिंग वाले मॉडल में आपको टीएफटी डिस्प्ले मिलेगा, सेकंड वाले मॉडल में आपको 7 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलेगा। सीट काफी बड़ी है, जैसे एक्टिवा में आती है वैसे आपको सीट देखने को मिलेगी, और लुक इसका डेफिनेटली एथर रिस्टा है, वैसा एक स्मॉलर लुक है, बट काफी अट्रैक्टिव कस्टमर को करने वाला है। और मोटा मोटा अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि 1 लाख रुपीस तक इसकी प्राइसिंग रहने वाली है, क्योंकि 2025 में काफी ईवीज आने वाली है, इसलिए प्राइसिंग भी इसको अच्छी रखनी पड़ेगी। बात करते हैं नेक्स्ट Electric scooter के बारे में। 4 नंबर पर है ट्रस्टेड कंपनी की ही Electric scooter है, टीवीएस की तरफ से नए लुक के साथ आने वाले 2025 के Electric scooter, जो कि टीवीएस आईक्यूब से आगे वाला लुक रहेगा, क्योंकि इंडियन मार्केट में सभी ब्रांड को 2-3 ऑप्शन जो है कस्टमर को देना पड़ेगा, इसलिए ये बात तो कंफर्म है कि आने वाले टाइम में एक्टिवा ईवी को टक्कर देने के लिए जुपिटर ईवी भी आपको देखने को मिलेगी। और इसके हिंट जो है काफी आ रहे हैं। अगर हम एक्सपेक्टेड कुछ पॉइंट के बारे में बात करें तो आने वाले 3-4 महीनों में ये Electric scooter इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी। और आईक्यूब से काफी ज्यादा अट्रैक्टिव ये Electric scooter लगने वाली है। ज्यादा चांसेस तो ये है कि यार जुपिटर का लुक जो है वो ईवीज में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि 2025 में कंपटीशन काफी बढ़ने वाला है और ट्रस्टेड कंपनी की अच्छी Electric scooter चाहिए तो उनके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है जुपिटर ईवी के लिए। फीचर्स की बात करें तो 7 इंच का डिस्प्ले वगैरह जैसे आईक्यूब में आता है वैसा आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगा। नई जनरेशन की मोटर यहाँ पर अपग्रेड होने वाली है। पहले के मॉडल में बीएलडीसी मोटर थी, बट आने वाले ईवीज में पीएमएसएम की मोटर आपको टीवीएस की Electric scooter में देखने को मिलने वाली है। बैटरी की बात करें तो बैटरी अभी फिक्स है, रिमूवल है वो कंफर्म नहीं है, बट चांसेस तो ये है कि, कि यार टीवीएस अब जो है रिमूवेबल बैटरी भी दे सकता है। एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइसिंग वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड से लेकर वन लाख थर्टी थाउजेंड तक एक्सपेक्टेड प्राइसिंग रहने वाली है। सो जिनको भी एक ट्रस्टेड कंपनी की नए जनरेशन की 2025 में Electric scooter लेनी है, अगर टीवीएस की लेनी है तो उनके लिए भी एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। जल्द इसके कई सारे अपडेट देखने को मिलेंगे। एंड वीडियो आपने यहाँ तक देखा तो यार प्लीज प्लीज यार 2000 लाइक्स का टारगेट हमारे इस वीडियो का कंप्लीट कर देना। आपके लिए यार काफी एडिटिंग करने के बाद वीडियो आती है तो यार प्लीज लाइक टारगेट भी कंप्लीट कर देना। बात करते हैं नेक्स्ट Electric scooter के बारे में। तीन नंबर पर है ओला की तरफ से ओला जेन थ्री। ओला जेन थ्री का मतलब ये है कि यार जो पहले की Electric scooter ओला की अभी अवेलेबल है उसका नया जनरेशन आपको देखने को मिलेगा। उसमें आपको सबसे पहले तो प्राइसिंग जो है जेन थ्री की प्राइसिंग पहले के मॉडल से बीस परसेंटेज कम हो सकती है। अभी ये क्यों होगी तो सबसे पहले तो इसमें जो बैटरी रहेगी वो ओला खुद मैन्युफैक्चर करने वाला है। ऑन बैटरी मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी जो है ओला की स्टार्ट हो चुकी है। भारत सेल्स इसमें यूज होने वाले हैं, जो कि देखा जाए तो कहीं ना कहीं कॉस्टिंग जो है कम ही होने वाली है। और ओला को ज़्यादा टाइम तक जो मार्केट में रहना है तो कम प्राइस में जो है स्टार्टिंग से ही ओला इलेक्ट्रिक आ रही है, तो आगे जाकर और भी ये अफोर्डेबल हो सकती है और भी नए फीचर्स आपको इसमें देखने को मिल सकते हैं, जो कि फर्स्ट टाइम इंडियन मार्केट में Electric scooter में आने वाला है। और दूसरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है इसमें कंपोनेंट जो है काफी कम होने वाले है पहले के हिसाब से। डायरेक्टली बैटरी के पास ही आपको यहाँ पर मोटर फिट होने वाली है, तो काफी पावर इसमें कंज्यूम जो है कम होने वाली है, तो रेंज भी आपको इंक्रीज होगी होगी। सो अप्रॉक्सली 200 किलोमीटर के ऊपर भी यहाँ पर जो रेंज मिल सकती है आने वाले जेन थ्री में। अभी बात करते हैं लुक्स के बारे में, यार जेन थ्री में कौन कौन से लुक्स आएंगे। सो कुछ ना कुछ यहाँ पर अपडेट तो होने ही वाला है, चाहे लुक की बात हो या कुछ फीचर्स की बात हो। एंड ये तीनों मॉडल जैसे कि Ola S one X, Ola S one Air and Ola S one Pro, इन तीनों के मॉडल के हिसाब से प्राइसिंग भी आपको काफी अभी के प्राइसिंग से पाँच दस हजार तो कम ही होने वाली है, कम से कम, या उससे और भी कम प्राइस हो सकती है। और ये लॉन्च होगा 2025 के जनवरी से लेकर मार्च 2025 तक। अगर इसकी सर्विस अच्छी होती है तो मैं सबसे ज्यादा इसको रिकमेंडेड करूंगा, लेकिन सर्विस अच्छी नहीं है तो आप इसकी तरफ ना जाओ। आगे के दो Electric scooter आप ले सकते हो जो कि तबाही करने वाले हैं। दो नंबर पर है बजाज कंपनी की तरफ से अपकमिंग Electric scooter. ऑलरेडी हमने इस पर एक वीडियो भी बनाया था कि यार दिवाली के बाद आपको बजाज कंपनी की तरफ से एक नई Electric scooter कंपनी की तरफ से ऑफिशियली अनवील होने वाली है। इसका इवेंट भी आपको जल्दी हम रिवील करने वाले हैं कि यार क्या क्या इसमें बातें होने वाली है, क्या क्या अपडेट आएंगे एंड फाइनली इसका जो लुक रहेगा वो क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो इन्होंने बोला है कि नई बैटरी के ऊपर हम इस पर काम कर रहे हैं, सो वारंटी भी इसकी इंक्रीज होने वाली है। अप्रॉक्सली अप्रॉक्सली पाँच साल से लेकर आठ साल तक भी आपको वारंटी इसमें देखने को मिलेगी। कम से कम हंड्रेड किलोमीटर से लेकर वन ट्वेंटी किलोमीटर तक आपको इसमें रेंज देखने को मिलने वाली है। एंड नई टेक्नोलॉजी मोटर भी आपको यहाँ पर इसमें देखने को मिलेगी, जिसमें एटी से लेकर एटी फाइव के एमपीएच का स्पीड देखने को मिलने वाला है। और इसका जो लुक रहेगा वो थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिलेगा, जो पहले की चेतक Electric scooter है उससे थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो है यार प्राइसिंग के बारे में कि यार प्राइसिंग क्या हो सकती है। सो गाइस देखो यार स्टार्टिंग की प्राइसिंग इसकी वन लाख टेन थाउजेंड से शुरू होगी, बट वो डिपेंड रहेगा वारंटी कंपनी इसमें कितनी दे रही है एंड कौन कौन से मॉडल में इसको जो है लॉन्चिंग कर रही है। स्टार्टिंग वाले मॉडल में आपको फीचर्स कम मिलेंगे एंड उसकी प्राइसिंग भी कम होगी। चलिए गाइस अभी बात करते हैं नंबर वन Electric scooter के बारे में। इसके ऊपर हम कई सारे वीडियोस में बात करते हैं एंड 2025 में सबसे नंबर वन ये ईवी होने वाली है होंडा की तरफ से upcoming electric scooter Activa electric. Guys यार हमने काफी वीडियोस में ACTIVA ELECTRIC के ऊपर बात की है, लेकिन ऑफिशियल अपडेट इनकी तरफ से कुछ भी नहीं आ रहे थे। बट 27 नवंबर 2024 को ये Electric scooter इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है। ये तो ऑलरेडी आप सभी को पता ही होगा क्योंकि ये न्यूज जो है काफी ट्रेंड अभी चल रही है। लेकिन यार हम ज्यादा बात नहीं करेंगे, मेन मुद्दे के बारे में बात करते हैं कि यार क्यों आपके लिए होंडा की ACTIVA ELECTRIC ही लेना चाहिए, क्यों इसके लिए आपको वेट करना चाहिए। तो गाइस देखो सबसे पहला जो पॉइंट है वो यार मेटल बॉडी इसमें देखने को मिलेगी। कई सारे फ्रेंड्स बोलेंगे यार इसमें मेटल बॉडी नहीं है, तो यार देखो यार बजाज कंपनी को ये टक्कर देने के लिए इनको मेटल बॉडी में एक्टिवा ईवी को लॉन्च करना पड़ेगा और इंडिया के बाहर जो ACTIVA ELECTRIC चलती है वो मेटल बॉडी में ही आती है। सेकेंड अच्छा पॉइंट है कि यार इसमें आपको रिमूवेबल बैटरी मिल जाती है, जिसमें आपको 100 किलोमीटर की सिंगल बैटरी में रेंज मिलेगी, डुअल बैटरी में 180 किलोमीटर तक आपको रेंज देखने को मिल सकती है। तीसरा पॉइंट है कि यार ट्रस्टेड कंपनी होने के कारण आप इसको जो नो टेंशन रह सकते। एंड इसमें जो बैटरी है उसमें जो सेल्स इन्होंने यूज किए हैं वो एल जी सी एम एस के सेल्स है, कम से कम यार 10 साल तक तो चलने ही वाले हैं। अगर इसको आप अच्छे से यूज करोगे तो उससे ऊपर भी चल सकता है। इसीलिए मैं हर वीडियोस में बोलता हूँ कि यार आपका पैसा थोड़ा जाएगा बट आप ट्रस्टेड कंपनी की तरफ, सेफ Electric scooter की तरफ ही जाए, जो कि यार लॉन्गर लाइफ तक चल सकता है। अट्रैक्टिव लुक रहेगा, नई जनरेशन की मोटर रहेगी और कई सारे अपडेट्स में इन्होंने मोटर वगैरह भी शोकेस इन्होंने की थी कि यार होंडा की तरफ से ऑफिशियली मोटर आपको देखने को मिलने वाली है। एंड 2025 में सबसे बेस्ट इस वीडियो की Electric scooter जो है होंडा की ACTIVA ELECTRIC ही रहने वाली है। अगर हम प्राइसिंग की बात करें सो वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर वन लाख थर्टी थाउजेंड के आसपास इसकी स्टार्टिंग की प्राइसिंग इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। नए अपडेट्स और कई सारे वीडियो जो है हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं, उसके लिए यार चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल जरूर से जरूर करना गाइस, क्योंकि यार यहाँ पर आपको क्वांटिटी वीडियो की कम मिलेगी बट क्वालिटी हंड्रेड परसेंटली बेस्ट मिलने वाली है। सो पांचों Electric scooter में आपको कौन सी अच्छी लगी कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।